देश के अलग-अलग हिस्सों में आज लव जिहाद का मामला सामने आ रहा है जहां अपना धर्म मज़ग चुपा कर हिंदू लड़की को अपने प्रेम जाल में फसाने उसका शोशन करने और फिर उस पर शादी करने का दबाव बनाने के साथ-साथ शादी हो जाने के बाद उसे अपना धर्म परिवर्तन करने का दबाव भी बनाया जाता है इस पूरे प्रक्रम से बिहार भी अचूता नहीं रह गया है बिहार के पूर्णिया जिले से एक ताजा मामला सामने आया है जहां एक मुस्लिम युवक ने भगवा गमच्छा हाथ मे कलावा और नाम बदल कर एक हिंदू युवती से विवाह किया और उसके बाद उसे अपने घर ले आया जब लड़की शादी करके लड़के के घर पहुँचती है तब पता चलता है कि लड़का मुसल्मान है और यह उसकी सात्मी शादी है गले में भगवा रंग का गमच्छा हाथ में कलावा माथे पढ़ टिका साथ में खड़ी एक महिला जिसकी मांग में भरा है सिंदूर देखने पर लगता है कि यह विवाहित हिंदू जोड़ा है किन्तु सच का खुलासा होता है तो पर्दे के पीछे दिखती है कुछ और ही कहानी लड़की हिंदू युवती और लड़का शंकर यादो उर्फ मुहम्मद जियारूल पहचान एक बंगाली मुसल्मान दरसल पूरा मामला बिहार के पूर्णिया जिले का है जहां तक्रीबन 32 साल का एक युवक हाथ में कलावा माथे पर टी का सिर पर भगवा गमचा पहन कर एक हिंदू युवक बनता है और नाम रखता है शंकर यादो हिंदी भाषा को बोलता है और टारगेट करके एक हिंदू युवती को अपने प्रेम जाल में फसाता है और उसके बाद जब हिंदू लड़की उस युवक से प्यार करने लगती है तो उस युवक से शादी करने की भी इच्छा जाहिर करती है और युवक भी उससे शादी जिस शंकर यादो नाम के लड़के से उसने असल में शादी की थी वो सिर्फ हिंदु धर्म को बदनाम करने के लिए मात्र एक हिंदु बना और उसने शंकर यादो नाम जूट रखा था। उससे पहले भी छे शादिया की हुई थी। जबकि शादी से पहले हिंदु यूवती को उस यूवक ने बताया था कि वो कुमारा है। मामला ज्यादा बढ़ा तो हिंदु यूवती तंग आकर किसी तरह से खुद को बचाते हुए थाने पहुचती है और अपनी शिकायत दर्च कराती है। यूवती की शिकायत पर पुलिस जाँच करती है और सारा सच सामने आ जाता है कि किस तरीके से हिंदु यूवती को इस मुसलिम यूवक ने फसाया और अपने प्रेम जाल में फसा कर जबरन उसका धर्म परवर्तन करने का प्रिहास कर रहा था। इसके बाद अब पुलिस ने आरोपी शंकरियादो और मौम्मद जी आरुन को उसके दो अलग-अलग फर्जी कार्ड के आधार पर उसके साथ गिरफतार करते हुए आगे की कार्रिवाही शुरू कर दी है। गोर तलब है कि देश और समाज में कुछ चुनिंदा लोगों के इशारों पर पूरे देश में अलग-अलग स्थानों पर लव जिहाद के साथ-साथ दबाव बनाकर अत्वा ब्रेन वाश कर लोगों को बरगलाते हुए उन्हें धोखे में रखकर उनका धर्म परिवर्तन क ऐसे में हमारी और आप की और साथ ही सरकार की भी जिम्यदारी है कि इस गंभीर मुद्दे पर ध्यान दिया जाए हमें किसी भी धर्म से कोई समस्या नहीं है बलकि उस धोखे उस जूट उस फरेव से नफरत है जो मात्र अपने स्वार्थ के लिए मासूम लड़कियों अत् उन्हें जबरन धर्म परिवर्तन करने का दबाओ बनाते हूँ उनका धर्म परिवर्तन कराते हैं जो बच जाते हैं उनका तो ठीक लेकिन नजाने कितने ही इस माया जाल में फंस कर अपना वजूद अपनी पहचान और अस्तित्वक खो बैखते हैं अता है आप भी सावधा पहचान रखकर देश और समाज के लिए कुछ बहतर करने और भीड में रहकर भी भीड से अलग पहचान रखने का हुनर आपने बच्चों को सिखाईए इनी शब्दों के साथ मुझे अनुमती दीजे फिलाल आभी के लिए बस इतना ही बिहार की और भी तमाम खबरों के टीवी बिहार धन्यवाद